नमस्ते, मैं हूँ रेणुका। तो आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो आज के वीडियो में मैं आपको एकदम 100% प्योर coconut oil बना के दिखाने वाली हूँ, जिसमें कोई भी मिलावट नहीं है, जिसे आप आसानी से घर पे बना के इस्तेमाल कर सकते हो। मगर उससे पहले अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दीजिए, ताकि मेरे हर न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो Coconut oil बनाने के लिए मैंने यहाँ एक नारियल लिया है और उसे मैंने एकदम बारीक पीसेस में यहाँ चॉप किया है। तो देखिए, आपको ऐसे इसे एकदम बारीक ऐसे चॉप करना है। तो अभी हमें इस चॉप किए हुए नारियल को मिक्सर के बर्तन में डाल के इसका एकदम बारीक पेस्ट बनाना है। तो मैंने यहाँ एक मिक्सर का बर्तन ले लिया है। तो अभी हमें इस मिक्सर के बर्तन में हमने जो चॉप किया हुआ नारियल है वो इसमें थोड़ा-थोड़ा करके डाल देना है। फिर उसके बाद हमें इसमें थोड़ा सा पानी डालना है और इसका हमें एकदम बारीक पेस्ट बनाना है। जैसे हम चटनी बनाते हैं वैसे हमें इसका बारीक पेस्ट बनाना है। तो मैंने यहाँ इसमें थोड़ा सा पानी डाल दिया है। तो अभी हमें इसका बारीक पेस्ट बनाना है। तो ये देखिए, मैंने यहाँ इसका एकदम बारीक पेस्ट बना लिया है। तो अभी हमें इसे एक कपड़े से छानना है। तो मैंने यहाँ एक कॉटन का कपड़ा लिया है। तो आपको ऐसे एक बाउल के ऊपर इस कपड़े को रखना है और उसके ऊपर आपको हमने जो बारीक पेस्ट बनाई है नारियल की वो सारी इसमें डाल देनी है। फिर हमें इस कपड़े को अच्छी तरह से निचोड़ के इसमें से सारा जो सफ़ेद दूध होता है वो सारा दूध हमें निचोड़ के इसमें से निकाल लेना है। तो हमें इसी तरह ही बचे हुए सारे नारियल का भी सारा दूध निकाल लेना है। तो ये देखिए, मैंने सारे नारियल का यहाँ दूध निकाल लिया है। फिर इस दूध से Coconut oil बनाने के लिए मैंने गैस पे एक बर्तन रख दिया है। फिर बर्तन थोड़ा गर्म होने के बाद हमें इसमें Coconut का सारा दूध डाल देना है। फिर हमें इस दूध को अच्छी तरह से पका लेना है। तो ये जब तक गाढ़ा ना हो जाए, तो ये जैसे जैसे अच्छी तरह से पकने लगेगा। फिर इस दूध में से जो प्योर Coconut oil होता है वो बाहर आने लगेगा। तो आपको इस दूध को अच्छी तरह से पका लेना है। तो ये देखिए, अभी ये दूध उबलना शुरू हो गया है। तो अभी हमें इस दूध को अच्छी तरह से उबालना है। तो आपको इस दूध को अच्छी तरह से पका लेना है। तो ये देखिए, दूध ये पक के कितना कम हो चुका है। तो अभी ये दूध अच्छी तरह से पक चुका है और इसमें से Coconut oil जो होता है वो कैसे बाहर निकल रहा है। तो आपको इसी तरह से इस दूध को अच्छी तरह से पकाना है जब तक इसमें से जो प्योर Coconut oil होता है वो बाहर ना निकले। फिर उसके बाद आपको इस ऑयल को एक बॉटल में भर के आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो।
तो आज के वीडियो में इतना ही। तो फिर से मिलते हैं और एक नए वीडियो में। तो thanks friends watching my video.